जमाना भी अजीब है ना कामियाब लोगों का मजा गुराता है और कामियाब लोगों से जलता है सोच किसी भी इंसान को जीवन में सफलता तिला सकती है तो किसी इंसान को गिरा भी सकती है एक इंसान के लिए उसकी सोच इस दुनिया में बहुत माइने रखती है उसकी सोच ही है जो उसे इस दुनिया को देखने का नजरिया देती है जिन्दगी में कुछ आगे बराना है तो वो है आपकी सुच क्योंकि सोच के बिना हमारी जिन्दगी नहीं गटी इस दुनिया में दोessment तरह सोच के इंसान होते हैं एक वो लोग जो आपके लिए घडिया सोचते हैं अगर आप कुछ अच्छा कर रहे हो तो पीछे ऐसे परे रहते हैं मानों आपके अंदर ही उसकी जान चल रही है एक बात याद रखना ऐसी सोच अगर तुम्हारे अंदर है ना तो तुम कभी आरीफ करते हैं और कहते हैं देखो फला इंसान कितना अच्छा काम कर रहा है सोच हमेंसा अच्छी रखनी चाहिए किसी को देखकर ये मत समझो कि मुझे भी ऐसा करना है क्योंकि एक बात याद रखना अगर तुम ऐसे सोच के दलदल में फस गए ना तो समझ लेना कि तुम तुमें सोचने का वक्त नहीं मिलेगा याद रखना मेरे दोस्तों इतनी करवी सच तुमने कभी नहीं सुना होगा अरे यूटूब पर इतने अच्छी अच्छी मोटिमेशन वीडियो देखते हो फिर भी क्यों नहीं बदलते हो यार वक्त के साथ बदलना सीखो और अपनी सोच को बदलो फिर तुमारी हालत खुद बहुत सुदर जाएगी कोई तुमारे लिए अच्छा सोचता है या बुरा सोचता है तुमें ये सोचने की जरुरत नहीं है तुम हमेशा एक दूसरे के लिए साकारत्मक सोच पैदा करो इसलिए साकारत्मक सोच मनुस्य को सफलता कि और ले जाती है जो सोचता है कि वह चीजों को प्राप्त कर सकता है उसे प्राप्त करने के लिए अपना सर्व स्रेष्ट लगाएगा और वह सफलता की रा में समस्याओं से नहीं हटेगा और एक दिन वह साकार अत्मक रूप से जीतेगा ये मेरा वादा है वो जीतेगा तो जीतेगा हमारी सोच हमारी काम पर निर्वर करता है हमारी काम करने की छमता को परभावित करता है हम जैसा सोचते हैं वो ऐसा ही काम करते हैं यदि हम दीन के 24 घंटे मैं से 10 घंटे हम अगर नेगेटिव बातों पर फोकस करते हैं तो धेरे धेरे हमारी सोच भी नेगेटिव होने लगती है और लोगों के परती नाकारत्मक सोच पैदा हो जाती है फिर हमें दुनिया के हर इंसान में बुराई ही बुराई नजर आने ल देखिए कि एक सोच के बदलने से ही आपके जीवन में कितना बदलाव आता है, कुछ भी अच्छा या बुरा नहीं होता, सोच ही किसी चीज को अच्छा या बुरा बनाती है मेरे दोस्त, और सोच सोच कर हमने इस कहानी को आपके लिए बनाया है, इस वीडियो का अंत अग में याद रखना चिसे अपनी काबिलियत पर भरोसा होता है ना सफलता उसी के कदम चुमती है सिर्फ और सिर्फ आपकी सोच दूसरों के लिए बहतर होनी चाहिए जिसमें सफलता करने की जिद होती है वह कभी पीछे नहीं हटता चाहे सामने मुश्किलों का कितना भी बड़ पर वत ही क्यों न हो यदि समस्या बड़ी हो तो समझ जाना कि आप सबसे बहतर हो क्योंकि बड़ी समस्या उनी लोगों के पास आती है जो उनसे डट कर सामना करते हैं सोचो कि आपकी सोच अगर अच्छी हो जाए तो आपकी जिन्दगी कितनी अच्छी हो सकती है झाल